Hello friends, welcome to GMHS study classes. आज हम स्टार्ट करें class 11 commerce statistic chapter 5 skewness of frequency distribution section F. Question 2 और 5 सॉल्व करें। एक वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है सेक्शन एफ में, वो आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं स्टैटिस्टिक की। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन 2 और 5। दो स्टूडेंट्स के डाउट्स हैं इन दोनों क्वेश्चन में, तो आज के इस वीडियो में ये दोनों क्वेश्चन सॉल्व करवा रही हूँ। कहीं पे भी वीडियो को स्किप मत कीजिए। क्वेश्चन रीड करती हूँ। The daily temperature of a city in the year 2014 is recorded as follows. अब यहाँ पर डेली टेम्परेचर गिवन है। The daily temperature is not been below minus ten degree Celsius. Find Karl Pearson's coefficient of skewness and state the type of skewness. तो यहाँ पर हमें मिड वैल्यूज़ गिवन है। जो क्लास लेंथ होती है वो अपर लिमिट और लोअर लिमिट वाली, जो आप इस क्वेश्चन में देख सकते हैं, इस तरह की क्लास लेंथ हमें गिवन नहीं है और यहाँ पर डायरेक्टली मिड वैल्यूज़ ले ली गई है। और हमें एक क्लू दिया गया है, एक हिंट दी गई है कि माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से बिलो का टेम्परेचर नहीं गया, यानी कि ये जो फर्स्ट क्लास है हमें उसमें पता चल गया है कि हमारे पास जो लोअर लिमिट होनी चाहिए वो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस की होनी चाहिए और ये सारी मिड वैल्यूज़ है, इन्हीं से हम फाइंड करेंगे यहाँ पर सारी क्लास लेंथ और उसके बाद सम को सॉल्व करेंगे। उसके बाद ईजी है हमें कार्ल पियर्सन्स मेथड से कोएफिशिएंट ऑफ skewness फाइंड करना है। कोएफिशिएंट आपको पता ही है कैसे फाइंड करते हैं हम कार्ल पियर्सन्स मेथड से, three into X bar minus median upon S, यानी कि एक्स बार फाइंड करना है, मीडियन और स्टैंडर्ड डेविएशन, तब हमें मिल जाएगा कोएफिशिएंट ऑफ skewness. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्लास लेंथ जो है वो परफेक्ट फाइंड कर लेते हैं। अब आपको पता होगा मिड वैल्यूज़ जो है वो किस तरह से फाइंड की जाती है, upper limit plus lower limit divide by 2 करते हैं। हमारे पास मिड वैल्यू है यानी कि फर्स्ट जो है वो माइनस फाइव है, अगर हम उसे कंसिडर करें और अपर लिमिट जो है वो हमारे पास नहीं है, और जो क्वेश्चन में क्लू दिया था मैंने आपको बताया था minus ten degree Celsius lower limit हमारी है, उससे नीचे, अ, टेम्परेचर जो है वो नहीं गया है, तो ये हमने यहाँ पर लोअर लिमिट रख लिया। अब हमें फाइंड करना है अपर लिमिट, यानी कि माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर कहाँ तक का टेम्परेचर डिसाइड होगा फर्स्ट क्लास के लिए, और इसे डिवाइड करेंगे 2 से। तो अब अपर लिमिट हमारे पास नहीं है, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस इस तरफ आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं माइनस टेन डिग्री सेल्सियस है, टू इंटू फाइव किया है हमने, माइनस टेन हो चुका है एज इट इज़ सेम। अब हमें फाइंड करनी है अपर लिमिट, यानी कि minus ten plus ten is equal to zero, plus minus minus यहाँ पर हो चुका है, सब कट हो चुके हैं, प्लस माइनस नेगेटिव साइन और पॉजिटिव साइन, तो ज़ीरो यहाँ पर आ चुका है आंसर। यानी कि हमारी जो फर्स्ट क्लास है वो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर ज़ीरो तक की क्लास है। अगर हम इन दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड करें तो हमारा आंसर माइनस फाइव आ जाता है, जो कि मिड वैल्यू है फर्स्ट क्लास की। तो इस तरह से हमारा सम राइट है और हमें यही सारी क्लास लेंथ को फॉलो करते हुए नेक्स्ट जो आगे का सम है वो कंप्लीट करना है। इसी तरह से आपको सभी की वैल्यूज़ जो है वो क्लास लेंथ की फाइंड कर लेनी है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर डायरेक्टली लिख दिया है, आप देख सकते हैं फर्स्ट क्लास जो रहेगी वो माइनस टेन टू ज़ीरो जैसे हमने अभी फाइंड किया, उसी तरह से आप बाकी सारी क्लासेस का भी फाइंड कर सकते हैं। आप सेम नहीं रख सकते, यहाँ पर क्लास लेंथ सेम नहीं है, सभी क्लासेस की डिफरेंट है, इसलिए आपको हर एक के लिए फाइंड करना होगा इसी मेथड से। यहाँ पर मैंने क्रिएट करके रखा एक टेबल, नंबर ऑफ़ डेज़ जो सारी फ्रीक्वेंसीज़ है, उसके बाद जो मिड वैल्यूज़ हमें क्वेश्चन में गिवन थी वो हमने यहाँ पर रख ली है, और जो फॉर्मूला है जिससे हम आगे सम सॉल्व करने वाले हैं, सारी जो वैल्यूज़ फाइंड करने वाले हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन एंड ऑल, वो सारी हम डायरेक्ट मेथड शॉर्टकट मेथड से करें, इसलिए डी डेविएशंस हमने यहाँ पर फाइंड करके रखा है। ए जो अज्यूम किया है वो हमने किया है ट्वेल्व, तो इस तरह से हम यहाँ पर सारी वैल्यूज़ फाइंड कर लेते हैं। उसके बाद फ्रीक्वेंसीज इंटू डेविएशंस मतलब मल्टीप्लाई किया है फ्रीक्वेंसीज कॉलम को और डेविएशन के कॉलम को, उसके बाद उसका स्क्वायर अगेन उसे डेविएशन से मल्टीप्लाई कर लिया। इन दोनों कॉलम्स का मल्टीप्लिकेशन है ये कॉलम, और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज आपको पता होगा सारी फ्रीक्वेंसीज को वन बाय वन ऐड कर लिया। तो यहाँ तक का सम आपको समझ आ गया होगा। जो बेसिक कंसेप्ट था, जो कन्फ्यूजन्स बाकी स्टूडेंट्स को रह रही है वो स्टार्टिंग में ही रह रही है, बिकॉज क्वेश्चन में आपको मिड वैल्यूज़ दे दी गई थी। तो ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा और किस तरह से टेबल क्रिएट करना और आगे का जो सम है वो मैं आपको डायरेक्टली एक्सप्लेन करती हूँ, बिकॉज बेसिक एक्सप्लेनेशन सारे आपको प्रीवियस वीडियोज़ में मिल जाएगी। सेम उसी तरह से सम। नेक्स्ट स्टेप है एक्स बार फाइंड करना। सबसे पहले जैसा कि मैंने आपको कहा था एक्स बार फाइंड करेंगे, मीडियन फाइंड करेंगे और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करेंगे। सारी वैल्यूज़ हमने यहाँ पर इस टेबल में इसीलिए सबसे पहले फाइंड कर ली ताकि इजी रहे। अब ये सारे वेरिएबल्स फाइंड करते हैं। ए जो हमने अज्यूम किया plus sigma F D upon N twelve plus one zero five five upon three sixty five, ये सारे सिग्मा एफ डी जो हमने टेबल में फाइंड किया और एन यानी कि total of frequencies plus twelve कर दिया है। आंसर हमारा टू पॉइंट एटी नाइन आ रहा था, प्लस किया ट्वेल्व से तो हमारा fourteen point eighty nine degree Celsius जो है वो एक्स बार आया है, यानी कि मीन आया है इस डेटा के लिए। नेक्स्ट मीडियन जो है उसकी क्लास पहले फाइंड करते हैं, यानी कि N by two the observation, N था three sixty five divide by two, one eighty two point five. तो ये क्लास आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज़ में ढूंढनी है। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का जो कॉलम है जो मैंने आपको टेबल प्रीवियसली दिखाया उसमें ये क्लास कौन सी आ, क्लास में आ रही है वो आपको देख लेना है। तो आप एक बार चेक कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज़ के कॉलम में 182 यहाँ पर 14 टू 22 वाले क्लास में आ रहा है। यहाँ पर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज़ में आप देख सकते हैं, इस तरह से चेक कर सकते हैं। यहाँ पर 182.2 इस फाइव इसमें आ जाएगा, 165 में नहीं आएगा। तो ये क्लास हमने सिलेक्ट कर ली 14 टू 22, सारे वेरिएबल्स इसी के यूज़ करना है, इस फार्मूला में पुट आउट करना है। फार्मूला भी इस तरफ आप देख सकते हैं, median is equal to L plus N by two minus C F upon F into C, इस फार्मूला में पुट आउट करेंगे।
तो जो लोअर लिमिट है 14, यानी कि 14 टू 22 वाली क्लास सेलेक्ट की थी तो 14 हमने यहाँ पर रख लिया है। 182.5 जो एन बाई टू था वो यहाँ पर रखा है, माइनस प्रीवियस क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ली है 165 डिवाइड बाय यहाँ पर 125 हम कर रहे हैं, जो एफ है फ्रीक्वेंसी है इंटू एट करेंगे यहाँ पर जो क्लास लेंथ रह रही है उससे। अब सारी वैल्यूज़ को यहाँ पर सिंप्लीफाई करना है। लास्टली हमारा आंसर आ रहा है 15.12 जो मीडियन है, यानी कि मीन मीडियन फाइंड कर लिया। अब बाकी रहा है स्टैंडर्ड डेविएशन और कोएफिशिएंट। स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करने के लिए sigma frequencies into deviation square minus sigma frequencies into deviation whole square, दोनों को एन से डिवाइड किया और अंडर रूट में रख दिया। ये सारी फार्मूलाज आप इन सबसे फेमिलियर हैं, इसलिए मैं डायरेक्टली आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। यहाँ पर सभी को सिंप्लीफाई करना है, आंसर आ रहा है सेवन पॉइंट नाइन्टी फाइव सेल्सियस। तो इस तरह से तीनों जो वेरिएबल्स हमें रिक्वायर्ड हैं वो मिल चुकी है। अब डायरेक्टली हम कोएफिशिएंट फाइंड करते हैं, यानी कि जे की value J is equal to three into X bar minus M upon S standard deviation. तो सारी वैल्यूज़ जो फाइंड की है मीन, मीडियन और स्टैंडर्ड डेविएशन, उनकी वैल्यूज़ पुट आउट कर दी है। फर्स्ट ऑफ ऑल थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी थ्री और डिवाइड करेंगे सेवन पॉइंट नाइन्टी फाइव से, हमारा आंसर लास्ट में आएगा minus zero point zero eight seven. तो इस तरह से हमने ये पूरा सम सॉल्व कर लिया क्वेश्चन नंबर टू। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन फाइव में यहाँ पर रीड करती हूँ। The frequency distribution of demand of a certain item is as follow, find the skewness and coefficient of skewness by Karl Pearson's method. Again हमें यहाँ पर कार्ल, कार्ल पियर्सन्स मेथड से फाइंड करना है, सेम वही मेथड रहेगी, उसी तरह से हम फाइंड करेंगे। और यहाँ पर आपको कन्फ्यूजन्स कब होते हैं, जब यहाँ पर ये जो फर्स्ट है ये अनइक्वल क्लास लेंथ है, इस तरफ आप देख सकते हैं सारी क्लास लेंथ अलग मिक्स्ड वेरिएबल सारे लिए गए हैं, क्लास लेंथ जो है वो मिक्स्ड टाइप की है, इसलिए आप इसमें कंफ्यूज हो रहे हैं। बट मैं आपको आगे पूरा सम एक्सप्लेन करती हूँ, तो कहीं पे भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। इस तरफ आप देख सकते हैं मैंने पूरा टेबल जो है वो क्रिएट कर दिया है। डिमांड फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें आपको क्लास लेंथ इसकी फाइंड नहीं करनी है बिकॉज ये मिक्स्ड क्लास है, इसलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं वन टू थ्री जो है वो एज इट इज़ रहेंगे और बाकी के वेरिएबल्स उन क्लास लेंथ को एज इट इज़ रहने देना है। सारी फ्रीक्वेंसीज हमने लिख लिया, उसका टोटल कर लिया है, एटी आ रहा है। मिड वैल्यूज़ फाइंड करेंगे। मिड वैल्यूज़ फाइंड करते टाइम यहाँ पर जो क्लास लेंथ नहीं है, सिर्फ आपको डिजिट्स दे दी गई है वन टू थ्री, उन्हें एज इट इज़ रखना है और उसके बाद जो सारी वेरिएबल्स हैं, जो सारी क्लास लेंथ है, उनका आपको यहाँ पर मिड वैल्यूज़ फाइंड कर लेना है। उसके बाद एफ इंटू एक्स यानी कि फ्रीक्वेंसीज इंटू जो मिड वैल्यूज़ है उन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। इस तरफ आप देख सकते हैं, तब हमें ये सारा कॉलम मिल चुका है। इसका टोटल आ रहा है सेवन फोर्टी टू। अब इनको यहाँ पर हम अगेन एक्स की जो वैल्यूज़ है एफ ऑफ एक्स को अगेन एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तब हमें इनका स्क्वायर मिलेगा। तो ये सारी वैल्यूज़ इसी तरह से फाइंड किया और इसका टोटल आ रहा है ten thousand four hundred and thirty. Cumulative frequencies find करनी है, जैसे प्रीवियस सम सॉल्व किया था सेकेंड नंबर का उसी तरह से इसे भी सॉल्व करना है। यही सारी वेरिएबल्स हम अगेन फाइंड करेंगे, mean, median and standard deviation, और लास्ट में कोएफिशिएंट फाइंड करेंगे। First of all mean sigma f of x upon n यानी कि seven forty two upon eighty is equal to nine point two seven five. Long इतना आंसर आता है तो आपको नाइन पॉइंट ट्वेंटी एट इसे अज्यूम कर लेना है। तो ये हमारा आंसर एक्स बार का आ चुका है। नेक्स्ट फाइंड करेंगे मीडियन। मीडियन क्लास लेने के लिए हम एन बाई टू तो ऑब्जर्वेशन करते हैं, यानी कि हमारा आंसर फोर्टी आ रहा है। तो अब हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज के कॉलम में फोर्टी देखेंगे कहाँ पर आ रहा है। तो ये फोर्टी जो है वो यहाँ पर फोर टू एट वाली क्लास लेंथ पूरी सिलेक्ट करनी है, यानी कि इसकी फ्रीक्वेंसी लेंगे, प्रीवियस क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को सिलेक्ट करेंगे, इसकी क्लास लेंथ देखेंगे और इसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर ये फॉर्मूला आपने देख लिया, सारी वैल्यूज़ हम इसी तरह से पुट आउट करेंगे। फोर टू एट की क्लास लेंथ ही लोअर लिमिट लेनी है, यहाँ पर four plus forty N by two minus previous cumulative frequency thirty divide by frequency of this class ten into C जो फोर है। तो इस तरह से सारी वैल्यूज़ को पुट आउट कर दिया है। अब इन्हें सिंप्लीफाई करना है, ten into four forty divide by ten again four, four plus four eight, eight units इसका आंसर आ चुका है। मीन मीडियन फाइंड कर लिया। अब लास्टली स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड कर लेते हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड करने के लिए sigma f of x square upon n minus sigma f of x whole square upon n लेना है, अंडर रूट में रखना है। इस तरह सारी वैल्यूज़ जो टेबल में फाइंड की थी उन्हें पुट आउट कर देना है और लास्ट में हमें मिलेगा six point sixty five unit standard deviation. अगर आप डिटेल एक्सप्लेनेशन चाहते हैं कि किस तरह से इन फार्मूलाज को यूज़ करना चाहिए और कब इन्हें यूज़ करना चाहिए तो आप प्लीज़ प्रीवियस वीडियोस देखिए जिसमें सारी एक्सरसाइजेज फाइव पॉइंट वन और टू सॉल्व की थी, उसमें डिटेल एक्सप्लेनेशन है। अभी मैं यहाँ पर आपको जल्दी से एक्सप्लेन कर रही हूँ सिर्फ बिकॉज ये सारा बेसिक कंसेप्ट आपने सीख लिया है। नेक्स्ट अब skewness जो है वो हम यहाँ पर फाइंड कर लेते हैं। skewness और उसका कोएफिशिएंट दोनों फाइंड करेंगे। skewness फाइंड करने के लिए three into x bar minus median, तो यहाँ पर x bar minus median into three करने पर थ्री पॉइंट एटी फोर आ रहा है। अब इसी को skewness को हम डिवाइड कर लेंगे डायरेक्टली स्टैंडर्ड डेविएशन से, skewness upon S standard deviation. तो आगे फार्मूला सेम ही है इसलिए यहाँ पर डायरेक्ट हमने skewness रख दिया है। इस तरफ देख सकते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन जो सिक्स पॉइंट सिक्सटी सिक्स आया था उसे यहाँ पर हम डिवाइड कर लेंगे तो आंसर हमारा आ रहा है ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी एट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये पूरा क्वेश्चन जो है वो अच्छे से समझ आ गया होगा। बाकी भी जो पूरी एक्सरसाइज है वो आप अपने आप सॉल्व करके ट्राई करके देख सकते हैं, बिकॉज मेरे लिए पॉसिबल नहीं होगा मैं सारे सम्स आपको सॉल्व करवा सकूँ।
तो आ, कोई भी कन्फ्यूजन्स रह रही हो तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं, मैं ट्राई करूँगी एज सुन एज आपकी comment का रिप्लाई दूँ, और आ, अगर पॉसिबल हुआ तो मैं सॉल्यूशंस भी अपलोड करूँगी। तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो, और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलता है हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।